हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Princewood Education में। आज क्लास में हम आपको पेपर फर्स्ट भारत में शिक्षा व्यवस्था का विकास और उसकी चुनौतियां, development of education system in India and its challenges के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराएंगे। क्वेश्चन है हमारा, बौद्ध दर्शन के अनुसार शिक्षा का क्या अर्थ है? बौद्ध दर्शन के अनुसार शिक्षा का अर्थ उस सच्चे ज्ञान से है जो व्यक्ति को दुखों से छुटकारा दिलाकर निर्वाण प्राप्त करने में सहायता करता है। बौद्ध दर्शन के अनुसार शिक्षा का अर्थ उस सच्चे ज्ञान से है जो व्यक्ति को दुखों से छुटकारा दिलाकर निर्वाण प्राप्त करने में सहायता करता है। तो बौद्ध दर्शन के अनुसार शिक्षा का अर्थ क्या हुआ? जो हमें दुखों से छुटकारा दिलाकर निर्वाण मतलब क्या हुआ? मोक्ष प्राप्त करने में सहायता करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध विहारों तथा मठों में कितने प्रकार की विधाओं का ज्ञान कराया जाता था? बौद्ध विहारों तथा मठों में कितने प्रकार की विधाओं का ज्ञान कराया जाता था? पांच प्रकार की विधाओं का ज्ञान कराया जाता था। बौद्ध विहारों तथा मठों में पांच प्रकार की विधाओं का ज्ञान कराया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच प्रकार की विधाओं के नाम लिखो। पांच प्रकार की कौन-कौन सी विधाएं थी? शब्द विधा, शिल्पासन विधा, चिकित्सा विधा, हेतु विधा, आध्यात्मिक विधा। पांच प्रकार की विधाएं कौन-कौन सी ही? कौन-कौन सी थी? शब्द विधा, शिल्पासन विधा, चिकित्सा विधा, हेतु विद्या और आध्यात्मिक विधा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वाध्याय का क्या अर्थ है? आत्मा के लिए हितकर शास्त्रों का अध्ययन करना। स्वाध्याय का म-, स्वाध्याय का अर्थ है आत्मा के लिए हितकर शास्त्रों का अध्ययन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वाध्याय कितने सोपानों में किया जाता है? तो स्वाध्याय चार सोपानों में किया जाता है, आवृत्ति, संचय, मनन और धारण। अगर क्वेश्चन आ जाता है कि जो स्वाध्याय है वो कितने सोपानों में किया गया है, तो चार सोपानों में किया गया है, आवृत्ति, संचय, मनन और धारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध काल में पंचशील का पालन करने को क्या कहा गया है? वो कौन-कौन से हैं? तो बौद्ध काल में पंचशील का जो पालन करने को कहा गया है वे हैं हिंसा, चोरी, पर स्त्रीगमन, मिथ्याचार आदि दुराचारों से, झूठ कपट से, मदिरापान आदि नशीली चीजों से विरत। विरत मतलब क्या होता है? दूर रहने को कहा गया है। इन सभी का पालन करने को कहा गया है। बौद्ध काल में कौन से ऐसे पांच कार्य हैं जिनका पालन करने को कहा गया है? हिंसा से, चोरी से, पर स्त्रीगमन, मिथ्याचार आदि दुराचारों से, झूठ कपट से, मदिरापान आदि नशीली चीजों से दूर रहने को कहा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपोसथ व्रत क्या है? उपोसथ व्रत में पंचशील के पांच अंगों के अतिरिक्त तीन व्रत और सम्मिलित हैं। जो उपोसथ व्रत है उसमें पंचशील के पांच अंगों के अतिरिक्त तीन व्रत और सम्मिलित हैं। कौन-कौन से? विकाल भोज से विरत रहना, नाचने गाने सुगंधित लेप से विरत रहना, विरत मतलब क्या हुआ? दूर रहना, विलासिता बढ़ाने वाली वस्तुओं से दूर रहना। तो उपोसथ व्रत क्या है? पंचशील के पांच अंगों के अतिरिक्त जो पांच हिंसा से, चोरी से, परस्त्री गमन, मिथ्याचार आदि दुराचारों से, झूठ कपट से, मदिरा पान आदि नशीलों चीजों से, इसके साथ साथ उपोसथ व्रत में विकाल भोज से भी दूर रहना, नाचना गाना और सुगंधित लेप से दूर रहना, विलासिता बढ़ाने वाली जो वस्तुएं हैं उससे भी दूर रहने को कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध दर्शन के अनुसार अष्टमार्ग बताइए। बौद्ध दर्शन के अनुसार जो अष्टमार्ग थे, जो आठ मार्ग बताए गए हैं वो कौन-कौन से हैं? सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वचन, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि। बौद्ध दर्शन के अनुसार जो अष्टमार्ग बताए गए हैं वो कौन-कौन से हैं? सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वचन, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध दर्शन में दस धर्म बताए गए हैं, कौन-कौन से हैं? धृति या धैर्य, क्षमा, दंभ, अस्तेय, शौच, इंद्रिय निग्रह, धीर, विद्या, सत्य, अक्रोध। बौद्ध दर्शन में दस धर्म बताए गए हैं, धैर्य, क्षमा, दंभ, अस्तेय, शौच, इंद्रिय निग्रह, धीर, विद्या, सत्य और अक्रोध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छात्रों को बौद्ध धर्म में मूल रूप से दस आदेशों का पालन करना पड़ता था, उसे क्या कहा जाता था? छात्रों को बौद्ध धर्म में बौद्ध धर्म में मूल रूप से दस आदेशों का पालन करना पड़ता था, उसे क्या कहते थे? दस सिख पदानी अर्थात दस शिक्षा पद। जो दस आदेशों का पालन करना पड़ता था छात्रों को, उसे कहते थे दस सिख पदानी अर्थात दस शिक्षा पद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस शिक्षा पद कौन-कौन से थे? बौद्ध काल में जो दस शिक्षा पद बताए गए हैं, दस आदेशों का पालन करने के बारे में बताया गया है, वो कौन-कौन से थे? शुद्ध आचरण करना, सत्य बोलना, सत्य आहार लेना, अहिंसा का पालन करना, निंदा न करना, मादक पदार्थों का सेवन न करना, पराई वस्तु को ग्रहण न करना, श्रृंगार की वस्तुओं का सेवन न करना, नृत्य एवं संगीत आदि से दूर रहना, सोने चांदी हीरे जवाहरात आदि से दूर रहना तथा इनका दान ना लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध काल में शिक्षा का आरंभ किन संस्कारों से होता था?
तो बौद्ध काल में शिक्षा का जो आरंभ था वो प्रव्रज्या संस्कार से होता था और संस्कारों के दो मुख्य रूप विद्यमान थे। कौन-कौन से? प्रव्रज्या संस्कार और उपसंपदा संस्कार। संस्कार दो प्रकार के संस्कार विद्यमान थे, एक प्रव्रज्या संस्कार और एक उपसंपदा संस्कार। और बौद्ध काल में जो शिक्षा का आरंभ होता था वो प्रव्रज्या संस्कार से होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रव्रज्या का शाब्दिक अर्थ क्या है? प्रव्रज्या का शाब्दिक अर्थ है बाहर जाना। प्रव्रज्या का शाब्दिक अर्थ क्या है? बाहर जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रव्रज्या संस्कार में क्या होता था? इस संस्कार के द्वारा एक आठ वर्ष का बालक अपने घर से सदैव के लिए अलग होकर एक संघ या मठ में प्रवेश करता था। प्रव्रज्या संस्कार में क्या होता था? इस संस्कार के द्वारा एक आठ वर्ष का जो बालक था वो अपने घर से सदैव के लिए अलग हो जाता था और संघ या मठ में प्रवेश करता था। और प्रव्रज्या संस्कार जो था वो बौद्ध काल में शिक्षा का जो आरंभ होता था वो इसी संस्कार से किया जाता था। तो आठ वर्ष का जो बालक था वो अपने घर से वो अपने घर से अलग हो जाता था और मठ या संघ में प्रवेश ले लेता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रव्रज्या संस्कार के बाद विद्यार्थी को क्या कहा जाता था? प्रव्रज्या संस्कार के बाद विद्यार्थी को सामनेर या श्रमण कहा जाता था। जब प्रव्रज्या संस्कार हो जाता था उसके बाद विद्यार्थी को सामनेर या श्रमण कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपसंपदा संस्कार में क्या होता था? प्रव्रज्या संस्कार के 12 वर्ष के बाद अर्थात 20 वर्ष की आयु में बालक श्रमण या सामनेर उपसंपदा संस्कार ग्रहण करता था, क्योंकि जो प्रव्रज्या संस्कार ग्रहण करने के बाद जो विद्यार्थी था वो सामनेर या श्रमण बन जाता था और उसके बाद वह उपसंपदा संस्कार ग्रहण करता था। मतलब जब 20 वर्ष की आयु होती थी तब बालक श्रमण या सामनेर बन जाता था, उसके पश्चात ही उपसंपदा संस्कार ग्रहण करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपसंपदा संस्कार के बाद बालक का क्या होता था? उपसंपदा संस्कार के बाद बालक जो था वो भिक्षु बन जाता था। उपसंपदा संस्कार के बाद बालक भिक्षु बन जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके अनुसार जिस प्रकार वैदिक काल में यज्ञ संस्कृति के केंद्र थे उसी प्रकार बौद्ध काल में संघ शिक्षा और विद्या के केंद्र थे? किसने कहा कि जिस प्रकार वैदिक काल में यज्ञ जो थे वो संस्कृति के केंद्र थे, उसी प्रकार बौद्ध काल में जो संघ थे वो शिक्षा और विद्या के केंद्र थे? आर के मुखर्जी के अनुसार आर के मुखर्जी ने कहा है कि जिस प्रकार वैदिक काल में यज्ञ संस्कृति के केंद्र थे उसी प्रकार बौद्ध काल में संघ शिक्षा और विद्या के केंद्र थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध काल में शिक्षा कितने भागों में बटी थी? बौद्ध काल में शिक्षा जो थी वो दो भागों में बटी थी, प्राथमिक और उच्च। बौद्ध काल में जो शिक्षा थी वो कितने भागों में बटी थी? दो भागों में बटी थी, प्राथमिक शिक्षा और उच्च शिक्षा। तो आज क्लास में हमने भारत में शिक्षा व्यवस्था का विकास और उसकी चुनौतियां, Development of Education System in India and its Challenges के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़े। नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ेंगे। B.Ed 4th Semester के चारों पेपर्स की प्लेलिस्ट का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से जाकर आप सभी क्लासेस देख सकते हैं। PDF के लिए आप हमारे WhatsApp नंबर 9580886699 पर मैसेज करके सभी PDF प्राप्त कर सकते हैं। B.Ed 4th Semester की जो सभी PDF हैं वो 99 रुपीज़ की हैं, जिसमें आपको थ्योरी भी दी जाएगी और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी दिए जाएंगे। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।